जब मुझको साम ने काटा यह पार्ट देखने वाले हैं और इसके पहले हमने देखा कहानी ही कहानी आपको यह जो कहानी का किस्था है यह आपको कैसा लगा अच्छा लगा ना जब मुझको साम साम ने काटा है जब मुझको साम ने काटा है एफी मैंने अपनी अहाथे में एक चुपता साथ साथ रेंगते हुए रेखा यह जो कहानी है यह शंकर यहांने रिखिये लिखाने के लेखर है शंकर जब लेखर गोल रहा है कि एक दिन मैंने अपने अहाथे में एक चुपता साथ रेंगते रेखा बहुत धीरे धीरे रेंग रहा था वो जो साफ है वो धीरे धीरे रेंग रहा था मुझको देखते ही वह भागा और वही पड़े में नारियल के एक खेल में घुसकर छिप गया एक दिन क्या हुआ मैंने अपने आहाथे में आगर में एक चोटा साथा रेंगते वे देखा वो धीरे धीरे रेंग रहा था मुझको देखते ही वह भाग गया मुझको देखते ही वह भाग कोड कही पर पड़े हुए नारियल के एक खोल में घुसकर छिप गया और जैसे ही वो साथ ठागा वहाँ पे क्या था एक नारियल का फोल गिरा हुआ था और उस नारियल के फोल में वो साथ चला घुस गया घुसकर छिप गया मैंने पत्थर का एक ठुकड़ा उठाया और उससे नारियल के फोल का मुझ बंद कर दिया मैंने क्या या एक पत्थर का ठुकड़ा उठाया और उस नारियल के फोल का मढ़ बंद कर दिया इसा खोल रहता है ना नारी का, तो उसका नाया पठ्थर रखकर पंद कर दिया, उसे लेकर मैं नारी के पास गया हूँ, लेकर क्या बोल गया है, लेकर निया क्या, जो उन्होंने साफ देखा था, अंगर में यह रिंगते रिंगते को लेकर को नेकर भाग गया, और भाग कर तो वही बे नारियल का कोल की राव मा था तो उसके अंदर वो जाकर तुसकर छिप गया तो लेकर में क्या था उस नारियल के कोल में पत्तर का टुखड़ा उठाया और उस नारियल के कोल का मुँख बंद कर दिया और वो नारियल का कोल लेकर नानी के पास दढ़ गए तेक अब वो नारियल का खोल लेकर नानी के पास चले गए मैंने कहा नानी देखो मैंने साब पकड़ा है वो जो छोटा सा बच्चा का वही ले करते और वो छोटा से जो बच्चा है वो नाने के पास दाए और बोलें मैंने कहा, नानी, देखो, मैंने साफ पगड़ा है, नानी, चीख करो भी, नानी, डर गई, चीख कर उठी, साफ, वो इना धब्रा गई, की लगी, जोर जोर से चीख ने पुकार ले, नानी, ना धब्रा गई, की वो जोर जोर से चीख ने लगी, जोर जोर से चिलाने लगी, चिला कर उखारने लगी, चीख ने उखारने लगी, नाना ने सुना, तो अंदर से नाना दोड़े आए, नाना ने नानी के आवाज, चीख ने चिलाने के आवाज सुनी, और नाना अं जब उन्हें पता चला कि नारियल के खोल के अंदर साफ है उन्हों ने मेरे हाथ से उन्हें चीन कर दूर भिका जब नाना को हुआ था चिना कि जो छोड़ा बच्चा है उनके पोते के हाथ में जो नारियर का खोल है उसके अंदर साफ है तो नाना ने क्या किया वो नारियर का खोल उठा लिया और दूर फेंग दिया लेख़क के हाथ से लेकर नारय का फोल नाना ने दूर फेख दिया नन्लाशा बाहर निकलाया और रेंगा हुआ पसकी जाड़े में गाया हो गया और जो फोल में वे छाड़े में चला गया जाड़ी में चला गया नाना ने मुझसे कहा खबरदार कभी कभी खबरदार कभी साप के पास मच जाना नाना ने लेकप से कहा खबरदार फिर कभी साप के पास मच जाना साप बहुत कदरना होता है नाना बच्चे को समझाने लगे सांब बहुत खतर्णा होता है उसी दिन शांपू में एक बर को पकड़ने की कोशिश कर रहा था यह सांप का किसा के बहुत पकड़ने की कोशिश कर रहा था कोशिश की कोशिश कर रहा था कि उसनी कार्ट खाया ची यह हूँ आज आपका किस्ता तो यह पर कतम हुए फिर उसी ने क्या हूँ आपको लिखप लिखपने बर्ग को पकड़ने की कोशिश की और वो बर्मी उससे कार्ट खाया बड़ी दोर से दर्द उठा मुझे दर्द से करा आते दे नानी ने सोचा कि मुझे सापने काट लिया है मैंने दोड कर नानी को उगली दिखाई उन्होंने जलगी से नाना को पकारा ना तुरन तोड़े आए और मेरे उगली को देखा जहां बर्मी काटा था वहाँ नीला निशान पड़ गया था वहर चट मुझे बोड में उठा कर बाहर भांदे देखको फिर उसी देशान को वह बहर स्कुपो पकणने के पोशिश्ट में थे तो बर्मी उन्हें काट दिया थो उन्होंने का लुगली नीली पड़ गयी जिवाबर नीला निशान पड़ गया था वह चट नाना ने लेखको चट से गोद में उठाया और बाहर भागे था और धान के खेतों को खेतों को पार करके भागते भागते हो अपने खर से दूर एक छोटी सी छोटवी के सामने जा कर रोके नान क्या क्या अपने छोटे कोटे को लेखको गोद में दिया और अपने खर से खोड़े दूर धान के खेतों को पार करके हो भागते बागते एक चोट सी छोपडी के सामने जामकर रुखे, वहां पहुचते ही उन्होंने आवाज लगाई, छोपडी के पास पहुचते ही नाना ने आवाज लगाई, एक गुडा आत्मी बाहराया, जैसे ही नाना जी छोपडी के पास जाकर पहुचे, तो नाना ने चोट से आवाज लगाई, एक गुडा आत्मी बाहर निकला, वह साब के काटने का मंत्र चानता था, वह साब के काटने का मंत्र चानता था, नाना ने उस से कहाँ इस बच्चे को साब ने काटनिया है, इसकी छाल ठूप कर गो, नाना जी तैसे ही चोटडी में जाकर पहुचे, तो अंदर से बड़ा आत्मी बाहर निया, और नाना जी उने कहने लगे, जिनिस बच्चे को साबनी काटनिया है, इसकी छाल ठूप कर दो, बुड़ा मुझे चोटडी में ले गया, जो बुड़ा आत्मी था, वो लेकक को चोटडी में ले गया, उसने मेरी उंगली देखी और बोला चुक्चा बैटो, लेकक को उस बुड़े आत्मी ने क्या गहा, उंके उंगली देखी और बोला चुक्चा बैटो, धिलना धिलन पितल के बरतन में पानी लाया और मेरे सामने बैटकर मंत्र पढ़ने लगे पितल के बरतन में पानी लाया और मेरे सामने बैटकर मंत्र पढ़ने लगे यहां तक ही हम स्टोड करते हैं आगे का पाट है हम नेक्स्ट विडियो में अपने पढ़ने लगे आगे का पार्ट नेक्स्ट विडियो में अपने करेंगे तो यह पार्ट आपको पढ़ना है और ऐसी शैतानी बिल्कुल नहीं करने आपके साथ ना कुप्ते के साथ ना किसी चानवा के साथ खुद से उनके पास जाना ही नहीं चाहिए ठीक है आपके बाई तो या यह जो लेसन है वो पढ़ते है ना किसी चाहिए ठीक है आपके बाई बाई झाल झाल